ओम श्यांति अपने संस्कारों को परिवर्तन करो तो तुमारा संसार बदल जाएगा हमारा संसार माना, हमारा परिवारिक जीवन, हमारा कर्म छेत्र, सब कुछ बदल जाएगा हमारी जीवन में सहज सफलता प्राप्थ होने लगेगी निराशा के बादल छट जाएगे और हमारे घर में सदा, खुसियों के जूले में सब जूलते रहेंगे तो हम अपने संसकारों को बदलेगे अच्छी तरह पहचान लें, मेरा कौन सा संसकार मुझे कस्ट देता है या दूसरों को कस्ट पहुंचाता है ऐसा तो नहीं, हम अपने किसी संसकार को बिलकुल राइट समझ रहे हैं और उससे सब को परिशानिया हो रही है क्योंकि जिस्वन उसमें एहम बहुत होता है, वो सदा अपने को राइट ही समझता है प्रन्तु यदि हमारे द्वारा दूसरों को कस्ट पहुंच रहा है यदि हमारी वानी दूसरों का सुक छीन रही है यदि हमारा क्रोध घर में अश्यांती पैदा कर रहा है यदि सब लोग हमसे दूर भागना चाहते हैं तो हमें समय लेना चाहिए हमारे संसकारों में कही ना कही गड़वड है, हमारा स्वभाव चिड़ चिड़ा है, हमारे स्वभाव में प्रेम नहीं है, अपना पन नहीं, सुभाव नहीं है और हमारे वचन ऐसे नहीं हैं, जो दूसरों को प्रिये लगें, दूसरों को उमंग बढ़ाएं, दूसरों को स्यानती दें, तो हम अपने संसकारों को बदलें, संसार बदल जाएगा, चेक करनें, हमारे अंदर परिवारों में या संगटनों में लड़ाई जगडा करने के सं संसकार तो नहीं है whistles, अगर हम लड़ते ही रहेंगे, तो सत्युग में हमारा पाठ पाठ कदापी नहीं हो सकेगा, हम त्रेटा युग में आएंगे और जब द्वापूर के बाद हम नए जननम लेना शुरू करेंगे, तो भी हम लड़ते ही रहेंगे वो संसकार हमारा इमर्ज हो जाएगा और जो लड़ते हैं उन्हें स्वेम भी श्यानती प्राप्त नहीं होती भलेई उनके द्वारा दूसरों को श्यानती मिलती है लेकिन हम जानते हैं जो दूसरों को श्यानत करते हैं वो कभी स्यान्त रहे ही नहीं पाते हैं ये भी देख लें कि हमारे अंदर कहीं परिशान होने का सुन्सकार तो नहीं है चोट चोटी बातों में हम दुखी और परिशान होते रहते हैं तो अगर हम अपनी स्रेष्ट स्यान में रहेंगे अगर हम स्वमान में रहेंगे तो हम परिशान नहीं होंगे बाबा का ये बहुत सुन्दर महवा की याद रखेंगे जो बच्चे स्वमान में रहते हैं उनका जिम्मेदार बाप है और जो एहम में रहते हैं उनके जिम्मेदार वो आप हैं वो स्वयम है तो कितना अच्छा हो हमारा जिम्मेदार स्वयम भगवान बद कर रहे वाह हम कितने निश्चिन्थ हो जाएंगे तक क्यों न हम स्वमान में रहें और टक्राव से पूरी तरह मुक्त रहें टक्राव वाली आत्मा सेवाओं में विघन ही डालती है वो वातावन को भी विशयल कर देती है और सेवाओं की सफलता को धूमिल कर देती है Vibrations negative हो जाते हैं और कोई भी ऐसे इस्थान पर आना नहीं चाहता है इसलिए चेक करें अगर टकराव हो रहा है तो हम दूसरों को जिम्मेदार न ठहराएं स्वयम की जाच करें मुझे स्वयम में कहां परिवर्तन करना है अगर हम दूसरों को ही देखते रहेंगे ये ऐसा बोलते हैं ये ऐसा करते हैं ये बार बार गलती करते हैं तो हम टकराव से मुक्त माहुल कभी नहीं बना सकेंगे बहुत अच्छी ये बात सभी को बार-बार याद करनी है कि दूसरा बुरे वचन बोले, हम ये सोचने की बजाए कि ये कब बगलेगा, हम ये सोचें कि मुझे अचला डोल रहना है, तो हम उसका पुरसार्थ करें, तो दूसरे की कमी हमें शक्तिसाली बनाने वाली बन तो आईए, आज सारा दिन हम सुन्दर स्वमान का अभ्यास करें, मैं मास्टर ग्यान सूर्ये हूँ, इस स्वमान से हमसे रंग विरंगी शक्तियों की किरने चार ओर फैलने लगती हैं, और वातावरन चार जो जाता है, फिर ग्यान सूर्ये से बाबा का अहावान करें, अपना धाम छोड़कर हमारे सम्मु खा जाओ, और देखें ग्यान सूर्ये माहा जोती निराकार नीचे उतर रहे हैं, ओर आगये हमारे सामने, ग्यान सूर्यां को के सामने हैं, उनकी रंग विरंगी किरने सामने से मुझ पर पड़ रही हैं, ऐसा अभ्यास एक मिनट हर घंटे में दो बार अवस्च करें,